नमस्कार दोस्तों, मैं सोनम चैनल आप सभी दिख रहे हैं sj sonam sj sonam channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की कहानी है पति की प्यार की परीक्षा। यदि आप सभी को ये कहानी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि उसी से मिलेंगी आप सभी को मेरी आने वाली हर कहानी की नोटिफिकेशन। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि जब आप करते हैं वीडियो को लाइक तो मुझे मिलती है नई नई कहानियाँ लिखने के लिए प्रेरणा। और हाँ, कहानी को अपनों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। सुबह सुबह आशा अपने घर का काम कर रही थी, तभी उसकी दोस्त पूजा फोन आता। पूजा आशा से रोते हुए कहती, क्या तू घर पर है? आशा ने कहा, हाँ मैं घर पर हूँ, पर तू रो क्यों रही है? क्या पंकज से कोई लड़ाई हो गई? पूजा, वह सब बात मैं तुझे आकर बताऊंगी, बस तू मुझे इतना बता दे, क्या मैं कुछ दिनों के लिए तेरे घर पर रहने के लिए आ सकती हूँ? मेरे मम्मी पापा शहर से बाहर गए हुए हैं और पंकज का घर मैंने छोड़ दिया है, अब मैं पंकज के साथ और नहीं रह सकती। आशा ने कहा, देख पूजा, पति पत्नी में छोटे मोटे झगड़े होते रहते हैं, इस तरह लड़कर पति का घर छोड़कर कोई भी अपने मायके नहीं जाता। पूजा और जोर से रोने लगी और कहने लगी, तू मुझे अपने घर पर बुलाना नहीं चाहती ना, तो सिर्फ इसलिए यही सब बातें कर रही है। अरे तुझे नहीं पता, मुझे मेरे पति ने धोखा दिया है, अब वह मुझसे नहीं किसी और से प्यार करते हैं। आशा ने कहा, नहीं नहीं, तुझे कोई गलतफहमी हुई होगी, पंकज ऐसा कर ही नहीं सकता। अरे वह तो दूसरी लड़कियों से बात करने में भी शर्माता है और वह किसी और लड़की से प्यार करेगा नहीं, तुझे कोई गलतफहमी हो रही है। तुम्हें और पंकज को आराम से बैठकर बातें करनी चाहिए और गलतफहमी को दूर करना चाहिए। पूजा, ठीक है, मैं समझ गई, तू मुझे अपने घर पर बुलाना नहीं चाहती, मैं अभी अपनी मौसी के घर पर चली जाऊंगी। आशा, अरे तू गलत समझ रही है। अच्छा ठीक है, तू घर पर आ जा, फिर हम बाद में बात करते हैं। पूजा और आशा बचपन की बहुत अच्छी दोस्त थी और उनकी शादी भी एक ही शहर में हुई थी। वही अक्सर एक दूसरे के घर पर आती जाती रहती थी और अपना सुख दुख एक दूसरे से बांटती रहती थी। पर इस तरह कभी भी कोई डरकर अपने पति से दूसरी शहरी के घर पर रुकने के लिए नहीं गया था। आशा फोन रखकर पूजा के आने का इंतजार कर रही थी और सोच रही थी, पूजा और पंकज में छोटा मोटा झगड़ा होगा, आने तो मैं उसे समझाकर उसे फिर उसके घर पर भेज दूंगी। लेकिन उसे यही समझ में नहीं आ रहा था कि कुछ दिन पहले तो मैं पूजा के घर पर गई थी, तब तो पूजा बहुत खुश थी, फिर अचानक से ऐसा क्या हो गया कि पूजा पंकज को छोड़ने की बात करने लगी। जब मैं उसके घर पर गई थी तब तो पूजा पंकज की बहुत तारीफ कर रही थी, कह रही थी पंकज मेरा बहुत ख्याल रखता है, वह मुझसे बहुत प्यार करता है, मैं तो बहुत खुश नसीब हूँ कि मुझे इतना अच्छा जीवन साथी मिला जो मेरी इतनी परवाह करता है। पर आज तो पूजा के कहे गए सभी शब्द बतर गए थे। आज तो वह पंकज को धोखेबाज कह रही थी। आखिर क्यों, ऐसा भी क्या हो गया था? जब आशा यही सब सोच रही थी तभी आशा के गेट की डोरबेल बजती। वह जाकर दरवाज़ा खोलती। दरवाजे पर पूजा थी। पूजा को अंदर बुलाती और पूछती, क्या हुआ? ये सुनकर ही पूजा जोर जोर से रोने लगती। आशा पूजा को पानी का गिलास देते हुए कहती, तू पहले शांत तो हो जा और पानी पी, फिर शांति से मुझे बताओ आखिर हुआ क्या। पूजा रोते हुए कहती, अब बताने को रह ही क्या गया है। जिस पंकज पर मैं इतना विश्वास करती थी वह तो धोखेबाज निकला। हाँ आशा, मेरा पति धोखेबाज है निकला। आशा, तू यह इतने यकीन के साथ कैसे कह सकती है? हो सकता है कि तुझे कोई गलतफहमी हुई हो। अभी मैं कुछ दिन पहले तेरे घर पर आई थी तो तू अपने पति की कितनी तारीफ कर रही थी और आज ऐसे धोखेबाज उसे कैसे कह रही है? पूजा कहती, वह मेरी गलतफहमी थी, वह उसका दूसरा रूप था जो मुझे वह दिखाता था। सच तो यही है कि वह मुझसे प्यार नहीं करता, वह किसी और लड़की से प्यार करता है। आशा ने पूजा से पूछा, तुझे कब पता चला कि वह किसी और लड़की से प्यार करता है? पूजा ने कहा, मेरे पड़ोस में शिल्पा रहती है ना, मैं कुछ दिन पहले उसके घर पर गई थी तो वह बहुत खुश थी। अक्सर तो वह अपने पति की बुराई करती रहती थी, पर उस दिन वह अपने पति की बहुत तारीफ कर रही थी। मैंने पूछा, ऐसा भी क्या हो गया कि तू अपने पति की आज इतनी तारीफ कर रही है? शिल्पा ने कहा, मेरा पति प्यार की परीक्षा में पास हो गया तो तारीफ करना तो बनती है ना। मैंने कहा, प्यार की परीक्षा? उसने कहा, हाँ हाँ प्यार की परीक्षा। मेरी दोस्त स्वाति ने मुझे एक मैडम से मिलवाया जो पत्नियों के कहने पर उनके पति की प्यार की परीक्षा लेती हैं। मैं भी उनके पास गई और मैंने उनसे कहा, मुझे लगता है मेरे पति मुझसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करते, लेकिन सब मुझसे कहते हैं यह मेरी गलतफहमी है। अब मुझे सच का पता लगाना है, यह जानना है कि मेरे पति मुझसे प्यार करते हैं या नहीं। मैंने सुना है आप पतियों की प्यार की परीक्षा लेती हैं, तो मैं भी अपने पति की प्यार की परीक्षा लेना चाहती हूँ। बताइए मुझे क्या करना है। उन्होंने मुझे एक लाल गुलाब दिया और कहा, तुम यह लाल गुलाब अपने पति के ऑफिस के बैग में रखना और दूसरे दिन अपने पति का बैग देखना। यदि वही लाल गुलाब तुम्हारे पति के ऑफिस बैग में हुआ तो इसका अर्थ है कि तुम्हारे पति तुमसे बहुत प्यार करते हैं, नहीं हुआ तो मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा, पहले तुम कर कर देखो, फिर मैं उसका तुम्हें जवाब दूंगी। और मैंने ऐसा ही किया। और जानती हो क्या हुआ? क्या हुआ? मैंने पूछा तो उसने बताया, मेरे पति के बैग में वही लाल गुलाब मिल गया। इसका अर्थ है कि मेरे पति मुझसे बहुत प्यार करते हैं। मैं मैडम के पास गई और उनसे thank you कहते हुए कहा कि आपकी वजह से मैं अपने पति पर विश्वास करती हूँ। उन मैडम के पास ले चल, मैंने शिल्पा से कहा और शिल्पा मुझे उन मैडम के पास लेकर गई और मैडम ने भी मुझे लाल गुलाब देते हुए कहा कि उसे तुम अपने पति के ऑफिस के बैग में रखना और मैंने भी ऐसा ही किया। आशा ने पूजा को रोकते हुए कहा, फिर जब तू उन्हें अपने पति का बैग देखा होगा तो उसमें लाल गुलाब नहीं होगा, है ना? पूजा, हाँ नहीं था। और इस छोटी सी बात के लिए तूने अपने पति पर शक किया और उन्हें बेवफा कहा? अरे मूर्ख, यह तो अंधविश्वास है, इन सबसे कुछ भी नहीं होता और ना ही हो सकता है। जब पंकज ने अपने बैग में से कुछ निकाला हो तो वही लाल गुलाब गिर गया हो। आशा कहती, पूजा तूने यह गलत किया, तुझे सिर्फ इस अंधविश्वास के कारण अपने पति पर संदेह नहीं करना था, तुझे उन मैडम की नहीं अपने दिल की सुननी थी। पूजा ने कहा, मैंने भी यही किया था। जब मेरे पति पंकज के बैग में वही लाल गुलाब नहीं मिला तो मैंने भी यही सोचा था यह सब कुछ नहीं होता और मैंने पंकज से कुछ भी नहीं कहा। लेकिन मैंने खुद देखा है कि जब मैं पंकज के पास जाती हूँ तो वह अपना मोबाइल साइड में रख देते हैं, क्योंकि वह किसी और से चैटिंग कर रहे होते हैं और मुझे पता ना चले इसलिए वह मोबाइल साइड में रख देते हैं। और कल जब पंकज किसी से फ़ोन पर बात कर रहे थे और मुझे देखते ही साथ उन्होंने यह कहकर फ़ोन रख दिया कि बाद में बात करता हूँ, तो इस सब का क्या मतलब हुआ? यही ना कि पंकज मुझसे कुछ छुपा रहे हैं। आशा ने कहा, क्या फालतू की बातें कर रही है तू, ऐसे थोड़ी ना होता है। पूजा ने कहा, ऐसा ही है। और आज सुबह जब मैं उनका मोबाइल चेक कर रही थी तो उन्होंने मेरे हाथ से मोबाइल छीनते हुए कहा कि तुम्हारा यही हर दिन का क्या है, तुम हर दिन मेरा मोबाइल क्यों चेक करती हो, तुम्हें मुझ पर विश्वास नहीं? तो मैंने भी कह दिया, हाँ नहीं है विश्वास, क्योंकि तुम किसी और से प्यार करते हो। तो जानती हो पंकज ने मुझसे क्या कहा? उन्होंने कहा, हाँ नहीं करता मैं तुमसे प्यार, करता हूँ किसी और से प्यार, अब चली जाओ मेरी ज़िंदगी से, नहीं रहना मुझे तुम्हारे साथ। और उसके बाद मेरा और पंकज का बहुत बड़ा झगड़ा हुआ और मैं हमेशा हमेशा के लिए पंकज का घर छोड़कर चली आई और ज़ोर ज़ोर से रोते हुए कहती, मेरे पति ने मुझे धोखा दिया। आशा को फिर भी ना जाने क्यों ऐसा लग रहा था कि पूजा को कोई गलतफहमी हुई है, शायद यह गलतफहमी उस लाल गुलाब वाली मैडम की वजह से हुई है। और अब आशा उस लाल गुलाब वाली मैडम की असलियत पता लगाना चाहती थी। और दूसरे दिन आशा पूजा और शिल्पा के साथ प्यार की परीक्षा लेने वाली मैडम के पास जाती है। आशा उस मैडम पर गुस्सा होते हुए कहती, आखिर तुम्हें ये सब कुछ कर कर क्या मिल रहा है? तुम जानती हो तुम्हारी इस हरकत की वजह से एक हंसता खेलता परिवार टूट रहा है। पूजा और पंकज आपस में कितना प्यार करते थे और तुम्हारी वजह से पूजा के मन में जो शक का बीज बोया है उसके कारण आज ये दोनों डिवोर्स लेना चाहते हैं। आखिर ये सब कर कर तुम्हें क्या मिल रहा है? तब उस मैडम ने कहा, इसमें मेरी कोई गलती नहीं, यह तो मैंने शिल्पा की दोस्त स्वाति के कहने पर किया था। शिल्पा ने कहा, स्वाति स्वाति आ तुमसे यह सब कुछ करने के लिए क्यों कहेगी?
तब वह मैडम कहती हैं कि मैं कोई भी प्यार की परीक्षा नहीं लेती, मेरा नाम प्रिया है और यह सब तो झूठा नाटक था जो मैंने स्वाति के कहने पर किया था। एक दिन स्वाति मेरे घर पर आई और उसने मुझसे बताया कि उसकी दोस्त शिल्पा बात बात पर अपने पति पर शक करती रहती है, जिसके कारण उन दोनों में बहुत लड़ाई होती है और वह मेरी अच्छी दोस्त है, इसलिए मैं उसे सुधारना चाहती हूँ। मैंने उसे बहुत समझाया कि एक तुम्हारी गलतफहमी है, तुम्हारे पति तुमसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन वह है कि मेरी बात सुनती ही नहीं। तो मैंने कहा, अब तुम क्या करोगी? तो स्वाति ने कहा, इसलिए तो मैं तेरी मदद लेने के लिए आई हूँ। मैंने कहा, मैं मदद कैसे करूँगी? तो उसने कहा, तू तो कॉलेज में बहुत अच्छा नाटक कर लेती थी, इसलिए एक झूठा नाटक इन दोनों को मिलाने के लिए करते। मैंने कहा, कैसा नाटक? स्वाति ने कहा, क्यों ना तू प्यार की परीक्षा लेने वाली मैडम बन जा और मैं शिल्पा को तेरे पास लेकर आऊँगी और उसके बाद तू यह सब नाटक करना। और मैंने वैसा ही किया और स्वाति का आइडिया सफल हो गया। स्वाति बहुत खुश थी कि अब उसकी दोस्त शिल्पा अपने पति पर शक नहीं करती और अब वह दोनों खुश हैं। लेकिन हमें क्या पता था कि पूजा कभी अपने पति की प्यार की परीक्षा लेने आएगी और उसका पति इस झूठी परीक्षा में फेल हो जाएगा। फिर आशा ने कहा, यदि शिल्पा के पति से भी वही फूल गिर जाता तो तो शिल्पा और उसके पति का रिश्ता हमेशा हमेशा के लिए टूट जाता। तो प्रिया ने कहा, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता, इसलिए तो हमने शिल्पा से कहा नहीं था कि फूल गिरेगा तो क्या होगा। यदि फूल गिर जाता तो हम उससे यही झूठ कहते कि तुम्हारे पति तुमसे बहुत प्यार करते हैं और वही हमारे झूठे जाल में फंस जाती। हमने तो ये सब कुछ नाटक शिल्पा के जीवन को सुखी करने के लिए किया था, लेकिन हमें नहीं पता था कि इससे किसी और का जीवन तकलीफ में आ जाएगा। पूजा, हमें माफ़ कर दो। तब शिल्पा ने कहा, इसका मतलब क्या है, मेरा पति मुझसे प्यार नहीं करता? आशा ने कहा, ऐसा कुछ भी नहीं है शिल्पा, वैसे तो तुम अपने पति पर शक करती थी और एक झूठे नाटक की वजह से तुम उन्हें सच्चा समझने लगी। सच तो यही है आशा कि पहले तुम्हें ऐसा लगता था कि तुम्हारे पति तुम्हें धोखा दे रहे हैं और अब तुम्हें ऐसा नहीं लगता, इसलिए तुम अपने पति पर शक नहीं करती। तुम्हें खुद सोचना चाहिए कि तुम्हारे पति कैसे हैं, इन सबसे तुम कैसे पता लगा सकती हो क्या सही है क्या गलत। शिल्पा को अपनी गलती का एहसास होता और वही कहती, आप सही कह रही हैं, मैंने कई बार टीवी पर ऐसा देखा कि पति पत्नी को धोखा देता है, इसलिए मुझे भी ऐसा लगने लगा कि मेरे पति भी मुझे धोखा दे रहे हैं, ये सब मेरी गलतफहमी थी। और पूजा से कहती, तुम्हें तो अपने पति पर पूरा विश्वास था, फिर भी तुम इन सब नाटक में आ गई। जब तुम्हें अपने पति पर विश्वास है तो प्यार की परीक्षा लेने की जरूरत ही क्या थी? क्या प्यार की परीक्षा साबित करेगी कि हमारे पति हमसे कितना प्यार करते हैं? पूजा, मैंने तो प्यार की परीक्षा इसलिए ली थी कि मैं भी सभी से गर्व से कह सकूँ कि मेरे पति मुझसे बहुत प्यार करते हैं। वह प्यार की परीक्षा में पास हो गए, लेकिन मुझे क्या पता था यह सब हो जाएगा। और कहती, मान लेती हूँ प्यार की परीक्षा का झूठा नाटक था, फिर भी तो पंकज मुझसे अक्सर अपना मोबाइल छुपाते थे, आखिर क्यों? आशा ने कहा, इस क्यों का जवाब तो तुम्हें पंकज ही दे पाएंगे, जाओ और उनसे पूछो। यदि पति पत्नी में कोई गलतफहमी हुई है तो उसे हमें आपस में बात कर कर सुलझा लेना चाहिए। बात को इतना नहीं बढ़ाना चाहिए कि वह डिवोर्स तक आ जाए। तुमने उस पर शक किया, फिर भी वह कर से तुम्हें फ़ोन पर फ़ोन कर रहा है और तुमने उसके एक भी फ़ोन का जवाब नहीं दिया। अब जाओ, कहीं देर ना हो जाए, तुम पंकज से माफ़ी मांगो। पूजा अपने घर जाती और पंकज से माफ़ी मांगती, कहती, मुझे तुम पर शक नहीं करना चाहिए था, लेकिन तुम मुझे देखकर बार बार फ़ोन रख देते थे, इससे मेरा शक और बढ़ गया। पंकज ने कहा, अरे वही तो फ़ोन तो मैं इसलिए रख देता था क्योंकि तुम ही तो मुझसे शिकायत करती थी कि मैं ऑफिस से आकर हमेशा मोबाइल में रख जाता हूँ और तुमसे कोई बात ही नहीं करता, और तुम ही तो कहती थी मुझे तुमसे कितनी बात करनी होती है, लेकिन तुम्हारे मोबाइल के कारण मैं तुमसे कभी बात ही नहीं कर पाती। मोबाइल तो मेरी सौतन बन गई है, इसलिए तुम्हारे आते ही साथ में तुम्हारी सौतन को तुमसे दूर कर देता था। सच में मोबाइल के सिवा तुम्हारी और कोई सौतन नहीं है। यह सुनकर पूजा और पंकज दोनों ही हंसने लगते और फिर पूजा की आंखों में आंसू आ जाते। पंकज कहता, अब क्यों रो रही हो पूजा, तुम मुझसे कितना प्यार करते हो और मैं तुम पर शक कर बैठी। पूजा ने कहा, सॉरी पंकज, मुझसे गलती हो गई। पंकज ने कहा, कोई बात नहीं पूजा, लेकिन आज के बाद मुझे छोड़कर मत जाना। जानती हो तुम्हारे बिना यह घर कितना सूना सूना लगता है। तुम्हारे बिना यह घर और मेरी ज़िंदगी दोनों ही अधूरी है। और वहाँ शिल्पा को भी समझ में आ गया था कि छोटी छोटी बातों पर शक करना सही नहीं है। शक से रिश्ते टूटते हैं। यदि कोई गलतफहमी है तो उससे पहले बात कर कर सुलझा लेना चाहिए। उम्मीद करती हूँ आप सभी को ये कहानी पसंद आई होगी। यदि कहानी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कहानी को अपनों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.